पंजाब-हरियाणा High Court ने अभिभावकों को बड़ा झटका दिया है। दरअसल पंजाब के प्राइवेट स्कूलों को राहत देते हुए हाईकोर्ट ने यह फैसला लिया है कि school tuition fees, admission fees और एनुअल फीस चार्ज कर सकते हैं, लेकिन यह फीस बढ़ाई नहीं जाएगी और पिछले साल 2019 की तरह ही चार्ज की जा सकती है।
हरियाणा हाईकोर्ट की बात करें तो आज पंजाब-हरियाणा High Court की तरफ से प्राइवेट स्कूलों की फीस को लेकर एक बड़ा फैसला सुनाया गया। हालांकि ये जो फैसला है ये प्राइवेट स्कूलों के हक में जाता हुआ नजर आ रहा है। पुनीत बाली सीनियर एडवोकेट जो हैं हमारे साथ है, बातचीत करते हैं। सर, आज एक बड़ा फैसला आया, लंबी कहीं ना कहीं बहस भी हुई थी, दलीलें भी दी गई थी सभी पक्षों की तरफ से। फैसले के अंदर हाईकोर्ट ने क्या कुछ कहा?
देखिए, जो प्राइवेट स्कूल्स थे उनकी जो आर्ग्यूमेंट थी मेनली वो ये थी कि प्राइवेट स्कूल्स को कोई फंडिंग गवर्नमेंट की तरफ से नहीं मिलती, वो टोटली इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं। यस, उनकी फीस रेगुलेट होती है अंडर द 2016 एक्ट, जिसके पैरामीटर्स डिफरेंट हैं। तो गवर्नमेंट का जो ऑर्डर था जिसमें कहा गया कि आप ट्यूशन फीस भी डेफर करेंगे, दूसरे चार्जेस तो आप लेंगे ही नहीं, और उसके अलावा आप चार्जेस नहीं लेंगे, और जितने भी आपका स्टाफ है टीचिंग नॉन टीचिंग उसमें से किसी को आप नौकरी से नहीं हटाएंगे, सबको सैलरी देंगे। तो ऑब्वियसली फाइनेंशियली इन स्कूल्स को सर्वाइव करना पॉसिबल नहीं था, और इन स्कूल्स के ख़िलाफ़ ये ऑर्डर्स पास करने के लिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट की भी एड ली गई, एपिडेमिक एक्ट की भी एड ली गई। सो स्कूल्स का कहने का सारी आर्ग्यूमेंट ये थी कि ये टोटली डिस्क्रिमिनेटरी है और डिस्क्रिमिनेटरी के अलावा गवर्नमेंट के पास कोई ऐसी पावर नहीं है जो ऐसी नोटिफिकेशन प्राइवेट एडेड स्कूल्स पे कर सके। तो जो आज अहम फैसला आया है हाई कोर्ट का, उसमें दो तीन चीज़ें बड़ी कैटेगोरिकली सामने आई हैं कि एक कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट की आड़ में ऐसे ऑर्डर नहीं पास किए जा सकते, क्योंकि स्कूल फीस रिड्यूस की जाए या ना ली जाए उससे कोविड नाइन्टीन नहीं ख़त्म हो सकता। नंबर टू, जो लॉकडाउन की डेट है उसको 8/6/2020 मान के ये कहा गया है कि ये इंडेफिनेटली नहीं हो सकता कि जब तक स्कूल नहीं खुलेंगे तब तक ये आप फीस या एडमिशन फ़ी या जो चार्जेस बाकी हैं वो नहीं लेंगे। तो ऐसे इन दोनों मेन इश्यूज़ को रखते हुए सामने स्कूल्स की फेवर में फैसला है। और जहाँ तक फाइनेंशियल बर्डन है Parents पे, जिनको एक्चुअली में कोई फाइनेंशियल बर्डन हुआ है, उनको कहा गया है कि आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं स्कूल्स के पास लेके आइए। अगर किसी की वाकई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो schools definitely on an individual basis उनको देखेंगे। और ये हम हमारी तरफ से आर्ग्यूमेंट में भी कहा गया था कि ऐसा नहीं है कि हम प्राइवेट एडेड स्कूल्स हैं तो हमारे कोई, हमारा कोई ह्यूमन फेस नहीं है या हमारी कोई सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, लेकिन आप एक ही ऑर्डर से सब लोगों को सेम पेडिस्टल पे नहीं ला सकते, ना ही आपके पास कोई अथॉरिटी है, ना कोई लॉ आपको सपोर्ट करता है। तो ये सारी बातें हाई कोर्ट ने हमारे हक में की हैं और बहुत साउंड फैसला है, जिससे obviously 3500 schools which I was representing वो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम में थे, तो I am sure अब उनकी जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं इस फैसले के बाद ईज आउट हो जाएंगी। और इसके बीच में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आई क्योंकि काफ़ी गवर्नमेंट स्कूल्स ने एडमिशन्स दी प्राइवेट स्कूल के बच्चों को, तो अब तो जो डैमेज होना था वो हो गया, अब तो उसको रिपेयर कैसे करेंगे, फाइनेंसेस कैसे वर्कआउट करेंगे, it again depends upon an individual school, उसकी क्या पोजीशन है क्या नहीं है।
जी जी तो सर, सारी की सारी जो रिट पिटीशन थी डिस्पोज ऑफ हो गई आज इन ऑर्डर्स के साथ।
हाँ जी हाँ, सारे जो पंजाब के स्कूल के मसले थे वो सारे डिसाइड हो गए हैं और अब जो भी फीस का फैसला होगा वो उस जजमेंट के बेसिस पे ही होगा।
बिल्कुल, फीस का फैसले की अगर बात करें तो जजमेंट के आधार पर होगा। एक बड़ा फैसला यहाँ पर कोर्ट जो है वो देती हुई नजर आ रही है और इस कोर्ट के फैसले से कहीं ना कहीं जो प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन है या प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट जो है उनमें कहीं ना कहीं खुशी भी देखने को मिल रही है और सभी इस ऑर्डर का स्वागत करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि देखना यही होगा कि अभिभावक या फिर पेरेंट्स एसोसिएशन जो हैं वो इस फैसले को किस नज़रिए से देखते हैं। कैमरामैन देवेंद्र सिंह के साथ विनीत कपूर, ANB news, Chandigarh.
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।